और जो पिछले महीने डेड़ महीने के इंसिडेंट्स हुए हैं उससे तो मुझे यही लग रहा है कि भगवान हम लोगों से कुछ करवाना चाह रहा है और यह जितना कुछ हो रहा है हम तो निमत मात रहे हैं भगवान ही सब कुछ कर रहा है अंदर आप लोगों के बारे में पता चलता रहता था अंदर वहां का जो स्टाफ है वहां के सिक्यूरिटी वाले हैं उनसे बात करता रहता था वो और हारे मेली की जानकारी दे देते हैं तो पीछे से आपको लोग बहुत अच्छा काम कर रहे थे मेरे को यही चिंता रहती थी कि अगर मेरे अंदर जाने की वज़े से दिल्ली के अंदर काम रुक गए अस्पतालों में दवाईया मिलनी बंद हो गई बिजली में गड़बड हो गई पानी में दिक्कत हो गई तो फिर इनको एक बहाना मिल जाएगा चुनाव के बीच ओबीच हम लोग एक तरह से नेरेटिव भार जाएंगे लेकिन आप सब लोगों ने बहुत अच्छा काम किया अपने अपने इलाके के अंदर और सारी चीजों को संभाल के रखा ये लोग भी जब आते थे आतीशी आती थी सुनीता आती थी इन से सौरव भारद्वा जाते थे भगवन तुमान इन से भी मैं यही चर्चा करता था कि दिल्ली में सारी विवस्ता ठीक चल रही है नहीं चल रही अभी सही बोला आप लोगों ने इनका पूरा प्लान ये था जो बीजेपी वाले भी गिरफतारी के पहले जब बीजेपी वाले मिलते थे तो वो यही कहा करते थे कि अब आपको गिरफतार करेंगे आपको गिरफतार करने के बाद आपकी पार्टी तोड़ देंगे दिल्ली में सरकार गिरा देंगे फिर उधर पंजाब में किसी भी तरह से आपके MLS को करके वहाँ पे और फिर भगवन तमान को अपने साथ ले लेंगे और यह पूरा इन्होंने पता नहीं क्या क्या कहानिया बन रखे दें और हुआ बिल्कुल उल्टा गिरफतार करने के बाद हमारी पार्टी और ज्यादा एक जूट हो गई अलग-अलग तूटने के बजाए ना यह हमारी सरकार गिरा पाए ना यह हमारे MLA तोड़ पाए ना यह हमारी पंजाब सरकार के ओपर डेंट कर पाए इनका पूरा का पूरा प्लान फेल हो गया उल्टे पूरा पॉलिटिकल नेरेटिव जो पूरे देश के अंदर था वो नेरेटिव इनके सब के खिलाफ चला गया और इसके लिए सबसे ज़ादा बधाई के पातर आप लोग हैं मुझे पता चला आप मेंसे कई लोगों को इन लोगों ने टच करने की कोशिश की इन लोगों ने कोशिश की तोडने की तरह तरह से लालच देके धंकियां देके मैंने individually आप लोगों से मेरे को पता चलता रहता था किस किस को touch कर रहे हैं लेकिन कोई नहीं टूटा आप लोग सब लोग मजबूत रहे मैं इसके लिए party भी और देश भी गर्व महसूस करता है आप लोगों के उपर लोगों को यकीन नहीं होता है यह party कैसी है इनका कोई नहीं टूट रहा बाकी तो कई जगे से सुनने आया वो इंदौर वाला चुनाओ के पहले ही छोड़के चला गया सूरत वाला चुनाओ के पहले ही छोड़के चला गया और एक यह हमारी पार्टी है जो दस साल हो गया बारा साल हो गया अब लेकिन ये कोई जाता ही नहीं है कहीं नहीं जाता है इनको सारा सब कुछ करके देख लिया E.D. की धंकी भी इनके उपर काम नहीं करती तो ये आप लोगों की मजबूती का नतीजा है जो आज हम लोग टिके हुए है और आगे भी हमें इसी तरह से मजबूत रहना है 21 दिन के लिए मैं बहार आया हूँ और दो तारीक को फिर वापस जाना है तो उसके बाद आप लोगों को पार्टी संभाल के रखनी है क्योंकि मैं समझता हूँ कि इस देश को भविशे अब आम आदमी पार्टी दे सकती है बाकी सारी पार्टीों को इन लोगों ने देश के लोगों ने आज माके देख लिया और आज देश का ये हाल है आम आदमी पार्टी को जब भी मौका मिला पंजाब में अभी मतर दो साल हुगे हैं सरकार बने दो साल के अंदर इतना अच्छा काम कर दिया इतना अच्छा काम कर दिया और दिल्ली के अंदर जो हमने काम किया हमारे काम की वज़े से ही आज लोग हमें पसंद करते हैं जो भी मीडिया वाले दिखाते हैं, बाइट दिखाते हैं, सड़क पे चलते लोगों से पूछते हैं, वो लोग यही तो कहते हैं, यार केज़िवाल ने इतना अच्छा काम किया, उसको जेल में क्यों डाल दिया, केज़िवाल ने इतना अच्छा का, हमारे काम की तो चर्चा झाल